Question number eleventh, show that the point A B C are collinear. हमें क्या करना है, ए बी सी को कोलिनियर दिखाना है। तो ठीक है, यहाँ पे ए बी और बी सी फाइंड कर लो। ए बी क्या होगा, O B minus O A, so O B minus O A, तो five minus one is four I, this minus this plus two J, this minus this, तो प्लस कितना, सिक्स के। दूसरा फाइंड कर लो यहाँ पे बी सी, तो बी सी क्या होगा, O C minus O B, so this minus this कितना, सिक्स आई, आई जे के पे कैप लगाते रहना हर बार, दिस माइनस दिस यानी कि three J and this minus this, तो कितना नाइन के। अभी तो कुछ रिलेशन बन नहीं रहा है यहाँ पे, एक काम करो यहाँ से ना थ्री कॉमन ले लो। हमने थ्री कॉमन लिया तो कितना आया, two I plus J plus कितना थ्री के। अभी भी हम इस इसको कुछ इसके टाइम्स में नहीं लिख सकते, लेकिन अगर हम यहाँ टू से मल्टीप्लाई करा दें तो ये पूरा का पूरा बन रहा है। तो टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड, तो थ्री बाई टू, ये तो डिवाइड और मल्टीप्लाई अंदर, four I plus two J plus six K, ठीक है। तो ये क्या है, बी सी, तो जो बी सी आया वो three by two times of what is this, A B, A B, ठीक है। So B C is lambda times of B A B, therefore A B C are collinear. ये क्या हो गए हमारे, कोलिनियर हो गए। नेक्स्ट इसमें कहा है इन्होंने कि आगे सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, find the ratio in which B divides A C, ठीक है। बना लो एक लाइन, ए बी और ये सी, सी के कोऑर्डिनेट है इलेवन थ्री सेवन, बी के कोऑर्डिनेट है फाइव जीरो माइनस टू, ठीक है, और ए के कोऑर्डिनेट है one minus two minus eight, ठीक है। अब देखो ये क्या है, ओ मान लो इसे, ये हो जाएगा ए, ये बी और ये सी, ठीक है। तो हमने मान लिया let it divides, let B divides A C in M is to N ratio, तो ये एम और ये क्या एन। तो देखो यहाँ से जो बी आएगा वो क्या आएगा, M times of C plus N times of A upon m plus n. अब इसे सिंप्लीफाई करो, बी को क्या लिखेंगे हम, five i minus two k, ठीक है, ये एम, सी ये रहा eleven i plus three j plus कितना seven k plus n times of a, I minus two j minus eight k upon कितना एम प्लस एन, ये आया। तो five I minus two k equals to, जब हम इसे सॉल्व करेंगे देखो यहाँ से क्या आएगा इलेवन एम, इलेवन एम, यहाँ से कितना आएगा प्लस कितना एन, एन, आई को ले लो बाहर, ठीक है, उसके बाद प्लस थ्री एम, यहाँ से कितना माइनस टू एन जे बाहर, plus seven m minus eight n और ये के बाहर, और ये एम अपॉन एन तो तीनों के डिनोमिनेटर में आएगा, upon m plus n upon m plus n और ये अपॉन में कितना एम प्लस एन, ये आ गया। अब हमें रेशो निकालना है तो कोई भी ले लो, यहाँ आई का कोफिशिएंट क्या है फाइव और यहाँ आई का कोफिशिएंट क्या है ये, सो नाउ ये वाली वैल्यू किसके, इसके बर, क्योंकि ये इसके पूरा बराबर है तो इसका आई का कोफिशिएंट और इसका आई का कोफिशिएंट क्या होगा बराबर। So therefore eleven m plus n upon m plus n equals to कितना फाइव, क्या आया। तो eleven m plus n equals to five m plus कितना फाइव एन, ये आया। इसको इधर ले आओ, ग्यारह में से पाँच गए सिक्स, सिक्स एम, इसको इधर ले आओ फोर एन, हमें रेशो निकालना है यानी कि हमें एम अपॉन एन निकालना है, तो एम अपॉन एन कितना आया फोर अपॉन सिक्स, यानी कि टू टू जा फोर, टू थ्री जा six, two by three. So the ratio is M S to N क्या आ गया टू इज टू थ्री, ठीक है, यानी कि जो बी है वो ए सी को किस रेशो में डिवाइड कर रही है टू इज टू थ्री, लिख भी देना, therefore B divides A C in two is to three ratio. अच्छी बात यह है वो तो हमें यहीं से मिल चुका था। देखो जरा, B C is three by two times of A B, तो अगर हम ए बी के लिए लिखें तो ए बी के लिए अगर तुम लिखोगे यानी कि हमें A B upon A C यही रेशो, तो एम एस टू एन का क्या मतलब है A B upon B C, तो मतलब अगर हम यहाँ से लिखें तो क्या आएगा ए बी अपॉन में ले आओ क्या, बी सी, ठीक है। तो ये इधर आया क्या, टू इज टू थ्री, तो रेशो यहाँ से भी यही आ रहा है। तो पहला तरीका तो ये, दूसरा तरीका ये है इसका रेशो फाइंड करने का, हम ए बी और बी सी, हम ए बी और बी सी ऑलरेडी फाइंड कर चुके थे, ठीक है। तो जो रेशो आएगा यार वो ये भी आ जाएगा, magnitude of A B upon magnitude of B C, क्योंकि ए बी और बी सी वेक्टर हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो हम मैग्नीट्यूड ऑफ ए बी भी निकाल सकते हैं और मैग्नीट्यूड ऑफ बी सी भी निकाल सकते हैं। तो उनके मैग्नीट्यूड का को जब तुम डिवाइड कराओगे तो वो रेशो ही आएगा कि किस रेशो में ये डिवाइड हुई।